नबसकार, वर्ल कप में बांगादेश के खिलाव अपना मुकाबला खेलने उत्री भारतिय टीम इस बार कुछ ऐसा कर बैठी जिसकी चर्चा हर तरफ होने लगी भारतिय टीम में जहां एक तरफ महेंदर सिंग धोनी विकेट कीपिंग संभालते हैं तो उनके लिए ये भी माना जाता है कि वो जब तक मैदान पर होते हैं भारत की जीत के चांसे उतने ही ज्यादा होते हैं और तब तक वो चांसे बने रहते हैं लेकिन इस बार क्या महेंद्र सिंग धोनी पर इंडियन टीम का इंडियन टीम मैनेजमेंट का भरोसा कम हो गया हम ये सवाल इसले पूछ रहे हैं क्योंकि इस बार बांगलादेश के खलाफ भारते टीम चार विकेट कीपरों के साथ होतरी है वो चार नाम कौन-कौन से हैं जो विकेट कीपिंग करते हैं वो भी हम आपको बताएंगे पहला नाम तो महेंद्र सिंग धोनी का है जो की रेगुलर विकेट कीपिंग करते हैं नजर आ रहे हैं और वो इंडियन टीम के कैप्टन रहे चुके हैं सबसे सफल कैप्टन आप कह सकते हैं विराज कोली ने कई प्रेस कॉन्फरेंस में साफ़तोर पर कहा है कि अगर वो किसी मैच को जीतते हैं तो इसके पीछे के रणनिती महेंदर सिंग धोनी की होती है लेकिन ऐसी कौन सी वजह थी कि आज दिनेश कार्तिक को भी खिलाना पड़ा रिशप पंत को भी खिलाना पड़ा और केल राहूल को भी खिलाना पड़ा गौर तलब है कि केल राहूल घरिलू मैचेस में विकेट कीपिंग पहले ही कर चुके हैं कई बार उन्हें IPL में भी विकेट कीपिंग करते हुए देखा गया रिशप पंत एक regular विकेट कीपर है इस World Cup में वो केव जशंकर के गायल होने के बाद पहुंचे हैं और उन्हें अब मौके भी मिल रहे हैं वो अच्छा खेल भी रहे हैं दिनेश कार्तिक को आज मौका मिला केदार जादों की जगा केदार जादों आउट ओफ फॉर्म थे लेकिन दिनेश कार्तिक भी कुछ खास कमाल नहीं कर पाए लेकिन इस बीच मैदान पर हमने देखा कि काफी देट तक रिशप पंत विकेट कीपिंग करते नजर आए तो क्या धोनी के साथ कोई प्रॉब्लम थी धोनी के साथ कोई समस्या थी या टीम मैनेजमेंट चाहता है किसी वर्ल कप में किसी और विकेट कीपर के नाम पर या और विकेट कीपर के साथ वो कोई दाव के ले ये भी बड़ा सवाल है दिनेश कार्तिक तकरीबन 12 सालों बाद आये हैं टीम में वो भी एक regular wicket keeper है अभी हाली में उन्होंने IPL के दोरान wicket keeping की तो एक अच्छे wicket keeper के तौर पर उनकी पहचान भी है अच्छे बल्लेबास भी है तो इसलिए दिनेश कार्तिक को भी लाया गया क्योंकि केदार जाद वो out of form थे वो अच्छा नहीं खेल पा रहा है थे और लोग ये लगातार मांग कर रहे थे टीम से कि दिनेश कार्तिक जो कि एक हरफन मौला के लाड़ी माने जाते हैं उन्हें लाना चाहिए टीम management को टीम management ने इसे माना इसे स्वेकार के और आखिरकार दिनेश कार्तिक को लाया गया है लेकिन ना तो दिनेश कार्तिक नहीं रिशबपन्त और नहीं केल राहुल बलकी महेंदर सिंध धोनी टीम इंडिया के लिए number one wicket keeper है और दुन Southwest number one wicket keeper है एक अच्छे कप्तान की भूमिका वो पहले निभा ही चुके हैं, एक अच्छे प्लेयर की भूमिका भी निभा रहे हैं, तो क्या आने वाले दिनों में हमें ऐसा देखने को मिल सकता है कि महिंद सिंग धोनी की जगहां कोई और विकेट कीपिंग करता हुआ नजर आए, क्या अगले मैच में धोनी को आराम देने की तयारी है या फिर कुछ और थोड़ा इंतजार करना होगा। हिंदोस्तान ही नहीं, सिर्फ भारत ही नहीं, बलकि इंग्लैंड में भी ये प्रयोग हो चुका है, इंग्लैंड में भी तीन-तीन विकेट कीपर को एक साथ एक ही मैच में मैदान पर खेलते हुए देखा गया है। आपको बता दें कि इसी साल जनवरी के महीने में इंग्ल हिंदोस्तान ने कोई नया प्रयोग नहीं किया है, लेकिन चुनकि इस वक्त धोनी के खेल पर सवाल उठ रहे हैं, इसलिए ये सवाल उठ रहे है कि क्या धोनी के साथ कोई नया एक्सपेरिमेंट करना चाहता है, टीम मैनेजमेंट कोई नया प्रयोग कर रहा है या किसी रेट उनका काफी कम है, कम हो जा रहा है, जिसकी वज़ा से जो टीम का स्कोर बढ़ना चाहिए, वो उस हद तक नहीं पहुँच पा रहा है, बंग्लादेश के खिलाब भी ये देखा गया कि टीम साड़े 300 का स्कोर कर सकती थी लेकिन टीम 314 तक रुक गई, कई लोगों ने ये भी कहा कि महिंदर सिंग धोनी की स्लोब बैटिंग की वजहां से ये हुआ है, उन पर आरोप लगाए गए, इससे पहले ये भी देखा गया किंग लैंड के खिलाब जो उनकी लिभाजी को लेकर कई तरसे सवाल उठाए गए थे, तो ये देखते हुए टीम झाल